क्योंकि अगर भाजपा को आपने नहीं हराया तो आने वाले समय में देश में कुछ भी नहीं बचेगा। आने वाली पीढ़ियों को बचाने के लिए, आने वाली लक्षणों को बचाने के लिए आपको भाजपा को भगाना ही होगा। आप दलित समाज की बात करती हैं तो निश्चित तौर पर दलितों के मान सम्मान, दलितों के रोजी रोजगार और सुरक्षा को लेकर इंडिया अलायंस में बहन मायावती जी को शामिल होना चाहिए, बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहिए और हो सके तो महत्वाकांक्षा को त्यागते हुए बड़ा दिल दिखा। अगर गुनाह है तो भारतीय जनता पार्टी जवाब दे कि अनुराग ठाकुर मंत्री कैसे है, अरुण कुमार धूमल बीसीसीआई का कोषाध्यक्ष कैसे है, राजनाथ सिंह का बेटा पंकज सिंह विधायक कैसे है, कैलाश विजयवर्गीय का बेटा कैसे विधायक है। आप जवाब दें कि जो वेद प्रकाश गोयल वाजपेयी सरकार में मंत्री थे, उनका बेटा पीयूष गोयल मोदी जी की सरकार में मंत्री कैसे है।
देश की जब भी बहुजन राजनीति की बात होती है, दो नेताओं की बात जरूर होती है। पहली नेता बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो बहन कुमारी मायावती हैं और दूसरे जो है भीम आर्मी आजाद समाज पार्टी के चीफ चंद्रशेखर आज़ाद। और इनके समर्थकों में हमेशा जो है आरोप और प्रत्यारोप जो है लगता जा रहा है। बीएसपी के समर्थकों का कहना है कि आज़ाद समाज पार्टी उनकी वोट काट रही है, वहीं आज़ाद समाज पार्टी के समर्थकों का कहना है कि बीएसपी उनकी वोट काटती है। लेकिन क्या है इसकी सच्चाई, इस मसले पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए प्रखर प्रवक्ता हैं, तिलकधारी से मशहूर हैं, पंकज श्रीवास्तव जी हैं। ये बताइए, मायावती और चंद्रशेखर की राजनीति को आप कैसे देख रहे हैं?
देखिए, दोनों लोकतांत्रिक देश है, लोकतांत्रिक प्रक्रिया है, इसमें आप भी अपना पार्टी बना सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो हम इस संबंध में कोई भी कमेंट करना मेरा उचित नहीं है।
हम्म। हाँ।
हर राजनीतिक पार्टियों को चुनाव लड़ने की अपनी पूरी आज़ादी है।
हम्म।
रह गई बात आपसी आरोप प्रत्यारोप का, तो ये तो जनता तय करेगी कि कौन सी पार्टी वोट खराब कर रही है, नहीं कर रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं तो कहूँगा कि अभी के हालात में सभी पार्टियों को आपसी महत्वाकांक्षा छोड़कर देश के विकास के लिए भाजपा को भगाने में एकजुट होकर काम करना चाहिए।
हम्म। कैसे देख रहे हैं राजनीति में, आजकल के राजनीति में चंद्रशेखर आज़ाद को कैसे देख रहे हैं आप, मायावती के कंपेरिजन में कैसे देख रहे हैं?
देखिए, राजनीतिक पार्टियां हैं, निश्चित तौर पर चंद्रशेखर रावण जी भी उभरते हुए एक दलित नेता के रूप में अपने आप को स्थापित कर रहे हैं और बहन मायावती जी भी दलित आइकॉन है।
हम्म। हम्म।
जब एक समय था उत्तर प्रदेश में, जब माननीय कांशी राम जी गांव-गांव में जाकर चौपाल लगाते थे, दलितों को एक सूत्र में पिरोते थे और बहन मायावती जी ने बागडोर संभाली, तो निश्चित तौर पर दलित समाज में चेतना जगाने का काम बहन मायावती जी ने किया है।
हम्म। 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 बहुजन मायावती जी को जो है भाजपा का बी टीम लोग कुछ लोग कहते हैं।
देखिए, लोगों को बहुत सारी चीज़ें कहने की एक बीमारी है, लेकिन अभी जो हालात है उस हालात में आपसी आरोप प्रत्यारोप से बचना चाहिए, क्योंकि हमें एकजुट होकर देश लूटने वाले, देश को अंधकार में ढकेलने वाले, दलितों के आरक्षण को ख़त्म करने वाले, निजीकरण के नाम पर जिस तरीके से सरकारी संस्थाओं को घाटे में लाया जा रहा है, डुबोया जा रहा है, सरकारी सारी वैकेंसियां ख़त्म की जा रही हैं, तो उस हिसाब से मैं कहता हूं भीम आर्मी को भी और बीएसपी को भी इस गंभीर विषय को मुद्दा उठाना चाहिए, ना कि आपस में तकरार करना चाहिए।
हम्म। हम्म। लेकिन सवाल उठता है समर्थकों का, लेकिन आज़ाद समाज पार्टी जो भीम आर्मी के समर्थक कहते हैं कि बहन कुमारी मायावती चंद्रशेखर आज़ाद को बुलाती ही नहीं है, तो फिर कैसे एक साथ होंगे?
देखिए, ये आपसी महत्वाकांक्षा का समय नहीं है।
हम्म।
मैं खुद एक बात बताऊं कि मुझे कोई पॉलिटिकल पार्टियां नहीं बुलाती, इसका ये मतलब नहीं है कि मैं भाजपा का गुणगान करने लगूं या जो विपक्षी पार्टियां हैं उसका विरोध करने लगूं।
हम्म। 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 हम्म।
तो हमारा राजनीतिक पार्टियों से कोई साठगांठ नहीं है, बातचीत नहीं है, कोई मान सम्मान नहीं देता, इसका ये मतलब नहीं होता कि हम कुछ भी बोल दें।
हाँ। आज के बढ़ते राजनीतिक कद में चंद्रशेखर आज़ाद को किस तरह देख रहे हैं?
देखिए, निश्चित तौर पर कद बढ़ रहा है और कद बढ़ रहा है तो ये कोई वो नहीं है, लेकिन तब है कि आप अगर सभी सीटों पर उम्मीदवार खड़ा करते हैं तो इससे आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा। जो भाजपा के विरोध के वोट हैं उनको एकजुट कैसे रखा जाए, उसके लिए हर आदमी को त्याग करने की ज़रूरत है।
लेकिन सर, क्या वजह रही कि बहन कुमारी मायावती तीसरी देश की सबसे बड़ी पार्टी है उनकी और चार बार मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश में, लेकिन जब विधानसभा का चुनाव होता है उत्तर प्रदेश का तो चार सौ तीन में एक सीट लाती हैं, तो क्या आपको लग रहा है?
देखिए, उत्तर प्रदेश में उस समय जो हालात थे, वोट वोटर सीमित हैं, उसी वोटर में सभी पॉलिटिकल पार्टियां हैं, सभी वोट काटती हैं।
हम्म। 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 हम्म।
जीत हार का अंतर
हम्म।
हज़ार से पाँच सौ रुपये का है।
हम्म।
और पब्लिक में क्या होता है कि आम जनता में बदलाव का हमेशा सोचती है, लेकिन जनता इस व्यवस्था से उब चुकी है।
हम्म। हम्म।
तो अब सभी विपक्षी पार्टियों को, ऐसा कोई भी पार्टी नहीं है जिसको आपसी महत्वाकांक्षा को छोड़कर एकजुट होकर चुनाव लड़ना चाहिए और भाजपा के जो फरेब हैं, झूठ हैं, जुमले हैं, नफरत है, उसके खिलाफ एकजुट होकर इस लड़ाई को लड़ना चाहिए, जीतना चाहिए।
हम्म। हम्म। बड़ा बचकर जवाब दे रहे हैं सर।
अब इसमें क्या बोलूं मैं? अगर सारी पार्टियां चुनाव
नहीं, मेरा सवाल ये है कि क्यों क्यों जो है इतना जनाधार खो गया बहन कुमारी मायावती का उत्तर प्रदेश
जनाधार देखिए, कैडर वोट उतने ही हैं।
हम्म।
जो मास वोटर है, जो मास वोटर कभी इधर कभी उधर कभी इधर नए नए चेहरों की तलाश करती है और भाजपा के झूठ और फरेब में आकर जो अपने आप को ठगा हुआ महसूस करती है, जिसके कारण सीटों की कम, कमी और बढ़ोतरी होती है।
हम्म। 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 पंकज जी एक और आखिरी सवाल, अ, लोग कह रहे हैं जो बसपा समर्थक है, कह रहे हैं कि बहन कुमारी मायावती इस देश के प्रधानमंत्री होंगी, इसको आप कैसे देख रहे हैं?
देखिए, प्रधानमंत्री तो कि, किसी एक को ही होना है।
हम्म।
सभी पार्टी का कार्यकर्ता, सभी पार्टी का नेता ये चाहता है कि हमारे ही पार्टी के सुप्रीमो प्रधानमंत्री बने।
हम्म। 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 तो आपको लग रहा है कि बहन कुमारी मायावती अ, अकेले चुनाव लड़ेंगी तो प्रधानमंत्री बन जाएंगी?
देखिए, ये तो जनता जिन लोगों को वोट देकर चुनेगी वो सांसद बनेगा, जो सांसद वोट देकर समर्थन देगी वो प्रधानमंत्री बनेगा।
हम्म। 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 हम्म।
तो हम तो सांसद हैं नहीं और ना ही सांसद का चुनाव लड़ रहे हैं, इसलिए हम ये फैसला कैसे लें।
हम्म। हम्म।
हाँ, हम इतना ज़रूर कहेंगे लोगों से कि आप, चूँकि अगर भाजपा को आपने नहीं हराया तो आने वाले समय में देश में कुछ भी नहीं बचेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
आने वाली पीढ़ियों को बचाने के लिए, आने वाली लक्षणों को बचाने के लिए आपको भाजपा को भगाना ही होगा।
हम्म। हम्म। मायावती को क्या सर इंडिया अलायंस में शामिल होना चाहिए?
निश्चित तौर पर बहन मायावती जी को इंडिया अलायंस का हिस्सा बनना चाहिए और हो सके तो बहुत सारी त्याग भी करने की ज़रूरत है, क्योंकि इस समय जो देश की हालात है और ख़ास करके दलित समाज के साथ जो घटनाएं हो रही हैं,
हम्म। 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 हम्म।
तो जब आप दलित समाज की बात करती हैं तो निश्चित तौर पर दलितों के मान सम्मान, दलितों के रोजी रोजगार और सुरक्षा को लेकर इंडिया अलायंस में बहन मायावती जी को शामिल होना चाहिए, बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहिए और हो सके
हम्म। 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 हम्म।
तो महत्वाकांक्षा को त्यागते हुए बड़ा दिल दिखाना चाहिए।
हम्म। अच्छा, एक और सवाल है मायावती से संबंधित। बहन कुमारी मायावती हाल ही में अपने अ, भतीजे आकाश आनंद को उत्तराधिकारी सौंपी है, तिलकधारी जी इसको कैसे देख रहे हैं?
देखिए, ये कोई नई बात नहीं है।
हम्म।
अमित शाह जी बीसीसीआई का सेक्रेटरी जैसा को ही बनाया, ना आपको बनाया ना हमको बनाया।
हम्म। हम्म। हम्म।
कल्याण सिंह अपने बेटा को सांसद विधायक बनाया, पोता को बनाया।
हम्म।
प्रेम सिंह धूमल अनुराग ठाकुर को नेता बनाया, अपने एक बेटे को बीसीसीआई का कोषाध्यक्ष बनाया।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये कोई नई बात नहीं है और उन्होंने बनाया तो कुछ सोच समझ के बनाया होगा।
हम्म। हम्म। लेकिन कांस देखिए, जब पार्टी जब बीएसपी उन्नीस सौ चौरासी में बनी थी तो कांशीराम साहब कहते कि इस पार्टी में कभी भी परिवारवाद नहीं होगा, लेकिन बहन कुमारी मायावती परिवारवाद कर दी, भतीजावाद कर दी।
पार्टी, हाँ बोलिए, हमें यह समझ में ही नहीं आता है कि जब दूसरी पार्टियों में घर परिवार का आदमी अगर कोई उसमें शामिल होता है, आप सोचिए, आप पत्रकारिता कर रहे हैं, आपका ये यूट्यूब चैनल है, तो अब अपने परिवार के लोगों को ही ये यूट्यूब चैनल देंगे या किसी दूसरे को दे देंगे?
हम्म। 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 परिवार वालों को ही देंगे।
देंगे ना?
हाँ।
अगर कोई आदमी राजनीति में है और वो अपने बच्चों को अगर नेता बनाया तो इसमें कौन सा गुनाह है?
हम्म।
अगर गुनाह है तो भारतीय जनता पार्टी जवाब दे कि अनुराग ठाकुर मंत्री कैसे है, अरुण कुमार धूमल बीसीसीआई का कोषाध्यक्ष कैसे है, राजनाथ सिंह का बेटा पंकज सिंह विधायक कैसे है, कैलाश विजयवर्गीय का बेटा कैसे विधायक है।
हम्म।
आप जवाब दें कि जो वेद प्रकाश गोयल वाजपेयी सरकार में मंत्री थे, उनका बेटा पीयूष गोयल मोदी जी की सरकार में मंत्री कैसे है।
हम्म।
तो परिवारवाद की लंबी सूची है। बिहार में ही आप हैं, सीपी ठाकुर के बेटे हैं विवेक ठाकुर, संजय जायसवाल मदन प्रसाद जायसवाल का क्या संबंध है, आर के सिन्हा और ऋतुराज सिन्हा का क्या संबंध है।
हम्म। हम्म।
तो ये सब चीज़ें देखिए मनगढ़ंत बातें हैं और कुछ भी आप किसी को बोल देते हैं तो ये सब अनर्गल चीज़ें बंद कीजिए। हर आदमी जो जिस व्यापार में होता है तो अपने बच्चों को भी उसी ट्रेड में ढकेलता है।
तो देखिए तिलकधारी से तमाम मसलों पर अपनी राय रखें, इसको कैसे देखते हैं कमेंट कर दीजिए। धन्यवाद।